हेलो, आप देख रहे हैं self Gyan और आज बात करेंगे कि ignou में जो mba की एग्ज़ाम की जो डेट्स हैं उसके बारे में पूरी बात करेंगे, कितनी मेहनत करना पड़ेगा आपको और डेट्स बड़ा वेरिएशन है और एग्ज़ाम के लिए क्या क्या strategy आपको बता बनानी पड़ेगी। बहुत कम टाइम आपके पास है और आपको ज़्यादा प्रिपरेशन करनी है तो कैसे होगा, तो चलो दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं एग्ज़ाम की डेट्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे न्यू mba की जो डेट्स हैं वो तो अच्छी हैं और जो ओल्ड mba है उनकी बड़ी डेंजरस डेट है। देखो आपको मैं दिखा देता हूँ, उनको जो है जो ओल्ड mba है जिनके सब सेमेस्टर फर्स्ट के भी एग्ज़ाम नहीं होते, अभी सेकंड में फर्स्ट और सेकंड दोनों के हो रहे हैं, तो उनके MS 1 से लेके MS 11 तक के कोड हैं ये जिनके एग्ज़ाम होंगे। और 20 जनवरी को उनका पहला एग्ज़ाम है, फिर 21 को है, फिर 22 को है, फिर 23 की उनकी छुट्टी है, 24 को है, फिर 25 को है, फिर 26 की छुट्टी है, फिर 27 को है, 28 को है, 29 को है, फिर 30 की एक छुट्टी है, 31 को है, फिर 2 को है। तो लगातार एग्ज़ाम है ओल्ड mba के स्टूडेंट की, टाइम उनको बिल्कुल नहीं मिलेगा, तो अभी से उनको थोड़ी सी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। आप समझ गए कि आपको क्या strategy बनानी है, जिसके बीच में आपको गैप है उसमें आपको थोड़ा सा टाइम पढ़ने का मिल जाएगा, अदरवाइज़ आपके नॉन स्टॉप एग्ज़ाम है। 20 तारीख से 10-11 दिन में, पूरे 10-12 दिन में आपके ग्यारह दस एग्ज़ाम हो जाएंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी टाइम नहीं है जो ओल्ड mba है उनके पास। अब हम न्यू mba के स्टूडेंट की बात करेंगे जिनके कोड जो है MMPC 01 से लेकर 07 तक है। इनके जो है इनका क्योंकि एडमिशन भी लेट हुआ, इनकी बुक्स भी नहीं आई, तो यूनिवर्सिटी ने इनके डेट जो है एग्ज़ाम इनको थोड़ा सा पीछे किया है। इनके जो एग्ज़ाम 20 से होने थे स्टार्ट, इनको 31 से इनको स्टार्ट किया है और उनको डेट भी दिया है, अच्छी डेट दिया है, उनके बीच में वेरिएशन दिया है ताकि ये अपने एग्ज़ाम को आसानी से कवर कर सके। पहला एग्ज़ाम जो है वो MMPC 1 का 31 जनवरी को है, उसके बाद फिर तीन जनवरी को, तीन फरवरी को है MMPC 2 का, उसके बाद जो है MMPC 3 का 7 को है, फिर 11 को है फरवरी को, फिर 15 फरवरी को MMPC 5 का है, फिर 18 फरवरी को है, ठीक है, और उस फिर जो है 22 को है। तो आप देख रहे हैं कि हर एक में तीन तीन चार चार दिन का टाइम आपको मिल जाएगा। तो इसमें MMPC वाले जो न्यू mba के स्टूडेंट हैं उनको एड में एग्ज़ाम भी बा-, पीछे किया है ताकि उनकी बुक्स उनको मिल सके, उनको जो है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर सके और थोड़ा उनको एग्ज़ाम में भी गैप दिया है। लेकिन ओल्ड mba का नॉन स्टॉप देना मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा, उसको अगर थोड़ा सा वेरिएट करते तो अच्छा रहता, क्योंकि ये जो है 2 तारीख को फिनिश कर दिया और इनके तो 2 से शुरू ही हुए, ये समझ सकते हैं आप। तो इसको आप धीरे धीरे बढ़ा के अगर 22 तक कर देते तो अच्छा रहता और इनको थोड़ा सा टाइम भी मिलता है ना। तो ये इस datesheet में ओल्ड mba के स्टूडेंट के लिए ज़्यादा प्रिपरेशन, ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है और न्यू mba वाले को तो है ही है, क्योंकि उनको बिल्कुल लास्ट में अभी उनको सब कुछ करना है, टाइम उनको कम मिला है।
तो अभी आपको मैं बता देता हूँ कि आपको करना कैसे है। ओल्ड MBA की मैंने वीडियो ऑलरेडी बना के रखी है कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे, और न्यू MBA की अभी बाकी है, उनका मैं अभी अंडर प्रिपरेशन मैं उनको बना रहा हूँ, जल्द ही मैं आप लोगों को दे दूँगा, ठीक है। तो ओल्ड MBA की कुछ मैंने ई बुक्स बनाई है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, बाकी आपको जल्द ही मिल जाएंगी, ताकि जो है आप मिनिमम एफर्ट्स में सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं बताऊंगा अगर वो भी करके गए ना तो आप आसानी से अपने एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं, चाहे कितना भी कम ड्यूरेशन आपके पास हो, ठीक है। और MMPC के तो हैं, उनको तो हेल्प करना ही पड़ेगा क्योंकि उनकी तो एडमिशन ही लेट हुए, अभी बुक्स भी नहीं आए और उनका एग्ज़ाम शेड्यूल हो गया, और असाइनमेंट भी उनके अभी लास्ट डेट जो है 20 नवंबर है, और जिन्होंने अगर असाइनमेंट अभी तक जमा नहीं किए, फिर एग्ज़ाम की भी प्रिपरेशन करनी है, तो जल्दी से जल्दी 20 नवंबर से पहले पहले अपने असाइनमेंट जमा कर दे। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है solved assignment का, वहाँ से आप डाउनलोड करके सीधा लिख के जल्दी से जल्दी सबमिट कर सकते हैं, ताकि आपको जो है आसानी से मिल सके। फिर जो है हम आगे की गाइडलाइन आपको बता देंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं MBA के अंदर, तो ताकि आप जो है अपने इस कोर्स को आसानी से कंप्लीट कर सको। फिर भी अगर आपका कोई इशू है तो आप कमेंट कर सकते हैं, नीचे व्हाट्सएप भी है और मेल भी कर सकते हैं। तो प्लीज़ जल्दी करें और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन खासकर ओल्ड MBA को। और मैं एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि अगर आप एग्ज़ाम नहीं देते हैं तो आपको कितना नुकसान होगा। तो वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, तो प्लीज़ इसके बारे में मैं आगे, आगे बताऊंगा। अगर आप एग्ज़ाम नहीं देते हो तो बहुत मुश्किल होने वाला है आपके लिए। तो वो मुश्किल क्यों होगा, कई बार आप अगर, अगर आप एग्ज़ाम जो है टाइम से क्लियर नहीं करते तो आपको दोबारा फीस भरनी पड़ती है। तो मैं नहीं चाहता कि आपको कोई फाइनेंशियल नुकसान हो, आ, मैं चाहता हूँ कि आप अपनी डिग्री टाइम से कंप्लीट करें। तो अपडेट रहें, self Gyan को सब्सक्राइब करके रखें, जब भी वीडियो आती है, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आती है तो वो आप तक ताकि टाइम से पहुँच सके। तो thank you.